आज हम कहानी पढ़ेंगे, उसका नाम है रंपल स्टिल्ट स्किन ये लेडी बड की बुख है और लैवल 2 छोटे बच्ये इसको खुद पढ़ सकते हैं अब हम इसको देखते हैं, इस कहानी में आखिर होता क्या है कौन है ये रंपल स्टिल्ट स्किन ये देखो कितनी अजीब सी शकल है ना इसकी अलगसा आदमी और इसका नाम भी कितना अद्बुद है रंपल, स्टिल्ट, स्किन इस कहानी में देखो वन डे अपूर मैं टुक इस जूटर तो सी दा किंग एक दिन एक गरीब आदमी यह दिख रहा है ना गरीब आदमी वो अपनी बेटी के साथ आया राजा के पास, यह है राजा इसके कपड़े देखो बच्चो इसके सर पे ताज, इसके जूते देखो इसके कपड़े, इसके जूलरी है ना राजा, राजा के पास गए इस गरीब आदमी ने कहा कि मेरी बेटी जो है वो घास से सोना बना देती है मतलब आप उसको घास दोगे तो उसका सोना बना देगी सुखी तिनके घास होती है ला उसका दा किंग टुब दा गर्ड टो ए रूम फुल अफ स्ट्रॉ जो राजा था देखो राजा ये खड़ा है वो उसको एक रूम में लगया जहाँ पर पूरे पूरे घास के तिनके थे घास ही घास थी घास ही घास ही घास थी ये देखो दिख रहे है ने clear यलो कलर की घास ये सब ये सब तो उससो इसको वो दिखाई वो कमरा दिखाया उसने का you must spin this straw into gold उसने का तुम्हें सारी घास जो भी है इस सूखे तिन के इनको सोने में बदलना होगा दब गर्ल बिगें टु क्राए लड़की रोने लग गई देखो उसके आँखों से आंसु भी आ रहे हैं देखो इसने का मैं यह नहीं कर सकती अफ़नी लिटल मैन केम इंटु दरूम एक फ़नी सादमी यह तो देखी देखी शकल लग रही है है ना उसको अपने पहले देखा था एक फ़नी आदमी उस रोम में आया उसने बोला इस आदमी ने क्या बोला बच्चों उसने का तुम अगर मुझे अपना हार दोगी यह रीज की माला देख रही है यह हाल हार I will give you my necklace मैं तुम्हें अपना हार देदूंगी नेक्स टे अगले दिन दे रूम वस फुल अफ गोल्ड यह रूम था यह देखो है ना रूम पहले इसमें क्या था सूखे तिन के अब देखो ध्यान से क्या है यह सोना और यह इसकी चमक तो पूरा रूम सोने के सिकों से भर फुल अफ गोल्ड तो राजा ने क्या किया कि राजा यह खड़ा हुए देखो उसने कहा अच्छा ओके तुस ने उसको और दूसरे रूम में जो बहुत सारा तिन के घास थी उसको बोला कि इसको भी अब तुम सोने में बदलो जो फणी आदमी था यह फणी सा वो रूम में आया उसने क्या बोला सुनते हैं उसने बोला अगर तुम मुझे अपनी अंगुठी दोगी तो मैं तुम्हारी मदद करूंगा येस सेट दगर लड़की ने क्या बोला येस आई विल गिव यू माइ रिंग हां मैं तुम्हारी अंगुठी दोगी और देखो उसके हाथ में क्या है अंगुठी जो दे रही है इसने पहले इसको दिया था नेकलेस अब उसको दिया रिंग अगले दिन क्या हुआ जो रूम था वो पूरा सोने से भर गया सोने तके गेव द गड़ मोर स्ट्रॉ और जो राजा था उसने उसको और बहुत सारे गोल्डन क्लर के जो तिनके थे उनको दे दिया उसने का कि इसको भी अब तुम सोने में बदल दिया तो मैं तुमको अप अगले दिन क्या हुआ पूरा रूम सोने से भर गया और जो राजा था उसने उस लड़की से शादी कर दी देखो यह उसकी राणी बन गई सून दे हड़े चाइल्ड कुछ दुरवाद उनका एक बेबी था हुआ चाइल्ड यह रहा देखो ते स्वीट साहने अगर तुम मेरा नाम नहीं पचान सकी तो तुमको मुझे सारा सोना देना होगा नहीं पचान सकी तो तुमको मुझे अपने बच्चे को देना होगा क्योंकि तुमने मुझे प्रॉमेस किया था तो कुईन बिगें टु क्राइए जो रानी थी वो रोने लग गई सोच सोच के कि अब अपने बच्चे को कैसे दूँ तो कुईन ने अपने आदमी भेजे जो भी नाम सुन सकते हैं पता कर क्या हो बट शी कुड नोट गैस दे नेम अफ़ फ़नी लिटल मैन लेकिन वो फ़नी जो लिटल आदमी था उसका नाम नहीं बचान पारे थी तो इसका आखिर क्या नाम है तो एक आदमी ये देखो इधर एक आदमी ने देखा कि फ़नी लिटल मैन जो था ये आदमी जो था वो गाना गारा था जंगल में उसने का तो क्वीन डुरानी है कभी भी इस गेम को नहीं जीत सकती क्योंकि मेरा नाम क्या है रंपल स्टिल्ट स्किन जो हमने कभी भी नहीं सुना पहले तो जो आदमी था वो रानी को बताने चला गया कौन सा ये जो सुना था इसने सुना था उसको गाना गाते हुए तो next day रानी ने बोला कि क्या हम क्या तुम्हारा नाम इस या नें रंपल स्टिल्ट किन है अड़क़ दान सा थैत हाँ जो सुना थैकंड उसने सोचको कैसी मेरा नाम पता चला इतना डिफट् तो किसी को बताया भी नहीं और गुस्ते में वो भागता भागता चला गया और उसको दुबारा कभी भी उस राज में किसी ने भी नहीं देखा और कहानी हो गई खतम तो कैसी लगी आपको एक कहानी रंपल स्टिल्ट स्किन की जरूर बताना